संदीप महेश्वरी और डॉक्टर विवेक बिंद्रा के बीज पिछले साल दिसंबर 2023 में शुरू हुआ विवाद अभी रफ से कोई भी ओफिशल स्टेट्मेंट सामने नहीं आई थी लेकिन हाली में डॉक्टर विवेक बिंद्रा ने एक प्रेस कॉन्फरेंस करके और फिर यूट्यूब पर विडियो डालकर अपना पक्ष और पूरी मामला जनता के सामने रखा है इस वीडियो में भी थमने का नाम नहीं ले रहा है YouTube वीडियो से शुरू में मामला आज को तक पहुंच चुका है इतने महीनों से दोनों ही पक्षों की तर उन्होंने क्या कहा है जनता से पहले आईए ये जानते हैं कि असल में पूरा मामला क्या है It is admitted fact on the file that aggrieved appellant Appellant कौन हुआ? मैं, जो appeal कर रहा है And the respondent number one, यानि कि Sandeep Maheshwari In this business of the same nature, यानि कि हम similar प्रकार के nature में है और ये swabhavik है, it is quite natural that there may be some business rivalry between them क्योंकि वो same business में आना चाहते थे, business coaching करना चाहते थे तो court ने माना कि हम दोनों same business में है Learned civil judge, हाला कि ये observation दे चुके थे That the video and community post a defamatory लेकिन आज भी, बड़े भाई Mr. Maheshwari पे restrained order है अब court ने ऐसा माना है, कि मुझे अधिकार नहीं दिया गया था बोलने का मैं बोश सकता हूं, लेकिन उनके अधिकारों को भी रोप दिया गया है court के द्वारा क्योंकि उन्होंने defamation किया है ये विवाद तब शुरू हुआ, जब motivational speaker एवं YouTuber संदीप महेश्वari द्वारा अब प्रत्यक्ष रूप से डॉक्टर विवेक बिंद्रा और उनकी company बड़ा business private limited पर 500 करोड का scam करने की बात कही गई ये सिलसिला यहीं पर नहीं रुका विडियो अप्लोड करने के बाद संदीप महेश्वari की और से कई सारी community post और विडियो लगातार अप्लोड किये गए जिसमें डॉक्टर बिंद्रा पर गुम्रहा करने का आरोप लगाया जा रहा है संदीप महेश्वari की और से Hashtag Stop Vivek Bindra और Big Scam Exposed जैसे Campaign भी चलाए गए आपने हमारे को scam बोला आपने हमें Stop Scam Business बोला आपने हमें Hashtag Stop Vivek Bindra बोला तो court ने क्या बोला Court ने कहा कि use a word scam या public versus Vivek Bindra या Hashtag Stop Scam Vivek Bindra या Hashtag Stop Vivek Bindra are clear words इस तरह के negative campaign को अपने खिलाफ होते देख डॉक्टर बिंदरा ने संदीब महिश्वरी के खिलाफ फरिदाबाद कोट में मानहाने का केस दर्ज कराया दिया फरिदाबाद कोट ने डॉक्टर विवेक बिंदरा और संदीब महिश्वरी दोनों को ही एक दूसरे के खिलाफ सारवजनिक रोक से कुछ भी बोलने पर रोक लगा दी मैं उनको उनके पती संबान में कोई कमे नहीं छोड़ना चाहता उन्होंने देश के सेवा करी है उसके पती महम का जरूर संबान करूँगा परिमतु जो गलती करी है कोड़ दसाइड करएगा और कोड़ रोज रोज दसाइड कर रहा है और रोज आप देख रहे हैं कि चारों जगे ऑर्डर हमारे फेवर में अपने हाप आते चले जा रहे हैं क्योंकि कोट भी सारे पेपर्स दे रहा है और वो उत्तर देने नहीं पहुंच रहे हैं कोट में फरीदाबाद सिविल जज पांच दो दोहलार चौबिश उन्होंने बोला प्लेंटिफ यानि कि मैं इस वीडियो में डॉक्टर विवेक बंद्रा ने संदीप महेश्वरी द्वारा लगाय गए प्रतेक आरोप का जवाब दिया है और साथ ही उन्होंने आपने सामने आकर बात करने का आमंतरन भी दिया है एक और इन्होंने आलिगेशन लगाया कि आप में 300 करूड 500 करूड कमाया तो हमारा काम है हम बिजनिस करते हैं हम capitalist economy को build कर रहे है entrepreneurship को build कर रहे हैं और revenue कमा रहे हैं जिससे हम लोग entrepreneurship को तयार कर रहे हैं कमाएंगे और आप हमें आशिरवाद दीजे बड़े भाई क्यों हम 500 करोड करेंगे हम 5000 करोड करेंगे लेकिन पहले इमानदारी बाद में दुकान जाईए और ये मैंने ही तेह करूँगा ये लेनिट कोर्ट अंडरिबल जज अब तेह करेंगे और उनको जवाब देने आना ह मिश्र महिश्वरी आपको हमारी प्रातना है बड़े भाई आपको जवाब देने आना हुआ कोड में आप जवाब देने क्यों नहीं आ रहे वो आप जानते हैं कि आज आप प्रूव करने के लिए क्यों नहीं आरे एक मिनिट लगाया आपने जो आप में सामने लोग मिश्र महिश्वरी जानते होंगे उन पर कोड द्वारा लगाए गए प्रतीबंद अब भी जारी हैं वो अब भी डॉक्टर विवेक बिंद्रा के खिलाफ कुछ भी ऐसे नहीं बोल सकते जो उनकी समाजिक चवी या उनके बिजनस पर बुरा प्रभाव डाले